जारखन बोड के बार्वी का रिजल्ट आ गया है इस बीच एक ही नाम की हर ओर चर्चा है वो नाम है जीनत परवीन जीनत परवीन कौन है? तो वो है जारखन बोड के बार्वी की टॉपर उन्होंने बार्वी में 94.4 प्रतीशत नंबर लाकर टॉप किया है आज जीनत परवीन जिस मुकाम पर पहुंची हैं वहां उनके लिए पहुंचना इतना आसान नहीं था हर रोज 10 किलोमेटर पैदल चल कर पढ़ने जाना और इतना ही पैदल वापिस आना ये जीनत परवीन की रोज मर्रा की जिंदगी थी पिता सबजी बेचते हैं जो कुछ भी सबजी बेचने के बाद कमाकर घर लाते हैं उसी से पूरा परिवार का खर्चा चलता है इसमें जीनत परवीन की पढ़ाई का खर्च भी शामिल है हाला कि बिपरीत परिस्थितियों के बावजूद जीनत परवीन ने अपने होसनों की उडान की लौफ कभी कम नहीं हुए थी उसी का नतीजा है कि आज वो इस मुकाम पर खड़ी जीनत का सपना आई इस बन कर देश की सेवा करना है जीनत के पिता सावीर अंसारी को जब बेटी के टॉप करने की खबर मिली तो वहाँ भावुक हो गए उन्होंने कहा मैं हर रोज आसपास के बाजार में सबजी बेच कर परिवार का खर्चा चलाता हूँ आज बिटिया का जो रिजल्ट आया है उसने मेरे संघर्ष को सुकून दिया है बिटिया आगे जहां भी और जैसे भी पढ़ना चाहेगी उसे हम पढ़ाएंगे बता दें मंगलवार 30 अपरेल को रिजल्ट जारी होने के खरीब दो घंटे बाद जब जीनत को स्कूल के टीचर ने स्टेट टॉपर होने की सूचना दी तब उसे यकीन नहीं गुआ जीनत शहर से गरीब 12 किलोमीटर दूर सतक नादू गाउं की रहने वाली है इस साल जारखंट बोर्ड बार्वी का रिजल्ट 85.48 पीस दी रहा तीनो स्ट्रीम में रांची के छात्राओं ने टॉप किया है इस बार साइंस में 72.70 प्रतीशत, कॉमर्स में 90.70 प्रतीशत और आर्ट्स में 93.16 प्रतीशत विद्यार्थी सपल रहे हैं जारखंट बोर्ड ने पहली बार इंटर्मेडियेट के तीनो स्ट्रीम का रिजल्ट एक साथ प्रकाशिक गया है उसके बाद मुझे मेरी मैम है एकोनामिक्स के टीचर सुनेयना मैम वो कॉल की बोली कि तुम रांची टापर बनी हो मुझे बहुत खुशी हुआ ऐसे ही तमाम खबरों के लिए देखते रहें लोग मताएं